Jai Hind दोस्तों, मेरा YouTube channel DEFENCE93 में आप लोग का स्वागत है। हमारी फैमिलीज एक लाख के करीब है, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर किया करिए कि बहुत जल्दी एक लाख सेलिब्रेशन कर सके हम लोग सब मिलके। और जितने भी मेरे भाई लोग हैं, मेरे जितने भी मेरे दोस्त लोग हैं, प्लीज़ कोई भी मैं अगर क्लासेस दे रहा हूँ तो इस क्लासेस को पूरा देखने की कोशिश करिए, क्योंकि आपको पता होगा कि जो भी मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ आपको PREVIOUS YEAR से उठा के करवा रहा हूँ, ठीक है, चाहे चैप्टर वाइज करवा रहा हूँ या मिक्स क्वेश्चन करवा रहा हूँ। तो आज जो आपको PREVIOUS YEAR के मिक्स क्वेश्चन करवाने वाले मैथमेटिक्स का, तो किस तरीके से क्वेश्चन पूछते हैं वो सारी क्वेश्चंस के बारे में आज हम बात करेंगे। तो यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आने वाली सारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बच्चे, आज हम आपको बताने वाले हैं कि ऑनलाइन क्लासेस चल रहा है, स्टार्ट हो जाएगा पाँच फरवरी से, तो प्लीज़ जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ जुड़िए, क्योंकि आप लोगों को मैं बता दूं बहुत कम प्राइस में रखा हूं, डेढ़ सौ रुपया मात्र इसका प्राइस है। और आपको nine six nine three six four seven eight seven eight पे पेमेंट करना है और इसका पेमेंट का screenshot nine one four two seven two seven nine eight nine पे भेजना है। तो आपको यहाँ पे ग्रुप जोड़ दिया जाएगा। जिन बच्चों को ग्रुप अभी तक ऐड नहीं हुए तो टेंशन न लीजिए, आपको ग्रुप में ऐड कर दिया जाएगा। थोड़ा सा काम की वजह से बिजी है टीम, नहीं कर पा रही टीम पूरा वर्क, तो कर दिया जाएगा, आप वेट कर लीजिए। और चलते हैं क्वेश्चंस की ओर, ज़्यादा टाइम खपाना नहीं है, तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोज़ को ज़्यादा शेयर किया करो मेरे भाई लोग, आप लोग के कारण ही हम लोग मेहनत करते हैं, आप लोग जल्दी ही मेहनत करते हैं। किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं उस तरीके से पहले क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन क्या करता है, इसको बहुत ईजी तरीके से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। हम जहाँ तक मेरा हो पाएगा क्वेश्चंस को बहुत ईजी तरीके से सॉल्व करना है। और चलिए अगला क्वेश्चन बोल रहा है, जो पहला क्वेश्चन कि दो संख्याओं का अनुपात दिया हुआ है टू इस टू थ्री के अनुपात में है। यदि पहली से पहली संख्या में अगर पचास घटाया जाए और दूसरी संख्या में पचास जोड़ा जाए तो अनुपात वन इस टू फोर हो जाता है, ठीक है। दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन जो भी करा रहा हूँ दो हज़ार उन्नीस के जो क्वेश्चन पूछे गए वो, ठीक है। तो बोल रहा है कि जो नया मूल संख्या जो होगा योग दोनों को कितना होगा। बोल रहा है पहला कि ऐसे क्वेश्चन अगर पूछ दे आपको कि जैसे दो क्वेश्चन हम पढ़ दिए जो कि दो दो संख्याओं का अनुपात दिया है two is to three, two is to three, बोल रहा है कि पहली संख्या में पचास को घटाया जाए और दूसरी संख्या में पचास जोड़ा जाए तो जो मूल संख्या निकलेगा, जो हमारा रेशियो आएगा मूल संख्या का वन इस टू फोर का आएगा। तो ऐसे में हम क्या करेंगे कि जो पहले रेशियो दिया रहता है इस रेशियो में मूल संख्या या फाइनल संख्या लाने के लिए कि संख्या क्या था उसे हम क्या करेंगे, या तो एक्स से मल्टीपल करेंगे, मतलब किसी भी अल्फाबेट से मल्टीपल कर देंगे। क्या करेंगे तो दो गुने एक्स और तीन गुने एक्स है ना, रेशियो का मतलब क्या था टू टू थ्री है ना, यही ना। अब क्या करेंगे, इसमें बोल रहा है पचास को घटाया है और इसमें क्या कर रहा है पचास को जोड़ा है, क्या बना बच्चा एक बटा चार बन रहा है। यही क्वेश्चन है। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो चार दूना आठ एक्स माइनस दो सौ, इधर आएंगे तो थ्री एक्स प्लस पचास, ये संख्या सेम सेम में क्या करेंगे इधर ले आएंगे, एट एक्स में थ्री एक्स जाएगा और इधर पचास प्लस में इधर माइनस में इधर लाएंगे तो प्लस में, है ना बच्चा। आप अगर जोड़ेंगे तो इधर आठ में तीन जाएगा तो पाँच एक्स, इधर आएगा दोनों जोड़ देंगे ढाई सौ, इसको कटेंगे पचास बार में, मतलब एक्स की वैल्यू कितना आ गया बच्चा, एक्स का वैल्यू हमारा आ गया पचास। अब बोल रहा है कि वह मूल संख्या क्या होगा, तो मूल संख्या क्या होगा, तो क्या करेंगे, दो एक्स माइनस पचास फिर प्लस दो एक्स प्लस पचास, नहीं तीन एक्स प्लस प्लस पचास है ना, मूल संख्या ये होगा दो गुने पचास माइनस पचास ये हो गया, प्लस तीन गुने पचास प्लस पचास, पचास क्यों लिखे क्योंकि एक्स का वैल्यू यहाँ पे रख दिए पचास, एक्स का वैल्यू यहाँ पे रख दिए पचास। यहाँ पे करेंगे तो पाँच पचास दूना सौ माइनस पचास प्लस डेढ़ सौ और प्लस दो सौ हो जाएगा, पचास सौ में पचास आएगा तो पचास प्लस दो सौ, टोटल मिला के कितना गया ढाई सौ। इसका राइट आंसर क्या होगा बच्चा, ढाई सौ मूल संख्या होगा, ठीक है। हमको इसी तरीके से सॉल्व करना है। आपको अगर यदि लगता है कि आप लोग को ये सारी चीज़ें बेसिक से सीखनी है तो मेरे लाइव क्लासेस से जुड़ सकते हैं, क्योंकि लाइव क्लासेस में आपको बेसिक से बताया जाएगा हर एक चीज़ को, ठीक है। चलते हैं अगला क्वेश्चन की ओर, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर चलेंगे बच्चा। अगला क्वेश्चन कंप्यूटर वहां से लगाया जाए, क्योंकि बच्चे लोग मेहनत कर रहे हैं, तो मेहनत कर रहे हैं तो उन लोग को क्वेश्चन दिया जाए। चलिए अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि एक व्यक्ति 10 किलोमीटर की गति से 10 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से कल्याण से मुंबई जाता है, मतलब के से एम तक जाता है 10 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है, स्पीड है इसका। और बोल रहा है कि अब मुंबई से जो रिटर्न आ रहा है कल्याण वापस 15 किलोमीटर प्रति घंटा, इधर से 15 किलोमीटर प्रति घंटा बोल रहा है। तो बोल रहा है कि इसकी औसत गति क्या होगी, इसकी औसत गति क्या होगी। बच्चे ऐसे क्वेश्चन को क्या करना है, जैसे अगर इस तरीके से बोलता है कि ए से बी और बी से ए आता है, मतलब ए से एक्स किलोमीटर प्रति घंटा से जाता है, ठीक है, और वाई किलोमीटर प्रति घंटा से आता है, क्वेश्चन इस तरीके से, तो इसकी एवरेज स्पीड क्या होगा, तो एवरेज स्पीड बराबर होता है टोटल डिस्टेंस बटा टोटल टाइम टेकन, ठीक है, मतलब तो पूरी दूरी सब कुल दूरी बटा कुल समय। अब हमको समय निकालना होता है तो समय के लिए क्या करना होता है, तो डिस्टेंस को स्पीड से डिवाइड कर देते हैं, डिस्टेंस को स्पीड से डिवाइड करते हैं, time equal to, time equal to क्या होता है, अगर समय निकालना हो तो समय बराबर क्या होता है, दूरी बटा चाल, है ना बच्चा, ये हमारा फॉर्मूला होता है। चाल बराबर हो तो क्या होता है, दूरी बटा समय होता है कि नहीं। तो हमने क्या किया, समय को क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दिया, तो समय इधर हो गया गुना चाल से, अब चाल गुना था इधर लाइन भागम, तो यही फॉर्मूला हो गया कि समय बराबर क्या होगा, दूरी बटा चाल। अब बोल रहा है टोटल डिस्टेंस, टोटल डिस्टेंस क्या है बच्चा, तो टोटल डिस्टेंस में पता नहीं है कि बच्चा एक भी होगा, अगर यहाँ एक्स किलोमीटर गया होगा तो एक्स किलोमीटर आया होगा, ऐसा थोड़ी है कि कल्याण जाने समय मुंबई में बारह किलोमीटर लगा, इधर आने में चौदह किलोमीटर पड़ गया होगा, डिस्टेंस तो एक ही होगा। तो डिस्टेंस में क्या करेंगे, डिस्टेंस क्या करेंगे, आपको एक चीज बता दिया हूं कि डिस्टेंस के लिए क्या करेंगे, तो टोटल डिस्टेंस क्या होगा, तो मतलब अगर हम मानते हैं यहाँ से एक्स तो यहाँ भी एक्स होगा, तो क्या होगा टू एक्स, है ना, एक्स और एक्स को जोड़ेंगे तो क्या होगा दो एक्स, मतलब दो बार दूरी का तय किया है। अब बोल रहा है टोटल डिस्टेंस हो गया। अब टाइम कैसे निकालना, तो टाइम यहीं से निकलेगा ना, टाइम यहीं से निकलेगा। डिस्टेंस कितना है एक्स है, और पहला स्पीड कितना था इसका दस किलोमीटर प्रति घंटा। फिर बोल रहा है डिस्टेंस कितना एक्स, फिर कितना था पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा। अब करेंगे दो एक्स, इधर अगर एलसीएम लेंगे तो पंद्रह दस का तो कितना आएगा तीस आएगा, और दस को तीस से करेंगे तो तीन एक्स, और इधर आएंगे तो दो एक्स, है ना बच्चा, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे दो एक्स और ये तीन दूना पाँच एक्स थर्टी होगा। इधर गुना भागा में इधर लाएंगे तो गुना में एक्स से एक्स से कट गया, ये छह बार में कटेगा, मतलब कितना गया बारह किलोमीटर प्रति घंटा। इसका एवरेज स्पीड क्या था बच्चा, बारह किलोमीटर प्रति घंटा इसका एवरेज स्पीड रहेगा। क्लियर है। ऐसे क्वेश्चंस को इसी तरीके से सॉल्व करेंगे, डायरेक्टली इसका फॉर्मूला पुट कर लेंगे, ध्यान रखेंगे क्या होगा, तो टू एक्स वाई, ठीक है, टू एक्स वाई हमारा, अगर टू एक्स वाई छोड़ दो, वाई एक्स ही रखो, टू एक्स डिस्टेंस तो एक ही रहेगा, टू एक्स रहेगा, और यहाँ पे क्या करेंगे एक्स बटा पी प्लस एक्स बटा क्यू। ऐसे क्वेश्चन को इसी तरीके से सॉल्व करेंगे बच्चा, ध्यान रख लेंगे, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस अगर आते हैं तो इसी तरीके से हम लोग सॉल्व करना है इस फॉर्मूला से। चलिए अगला क्वेश्चन, यदि आप लोग चाहते हैं कि ऑनलाइन टेस्ट सीरीज मारने के लिए, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज को लगाने के लिए, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज से आपका ये चीज़ होगा कि आपकी स्पीड बढ़ेगी, और आपके जब स्पीड बढ़ेगी तो आप एग्जाम में अच्छे स्कोर कर सकते हैं। तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज के लिए क्या करें, परीक्षा एप्लीकेशंस को डाउनलोड करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसमें Indian army, air force, navy सभी का, इंडियन आर्मी का कोई भी साइट पे आपको टेस्ट सीरीज नहीं मिलेगा, लेकिन इसमें अवेलेबल है, हम अवेलेबल करवा रखे हैं इसमें। तो प्लीज़ जाइए और PREVIOUS YEAR के जितने क्वेश्चंस को मारिए, इससे क्या होगा आपकी नॉलेज बढ़ेगी, और जो क्वेश्चन आप नहीं होता आपको तो वो सोल्यूशन कर देता है, सोल्यूशन किस तरीके से उसको बनाना है, ठीक है। तो जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे इतना आप परफेक्ट बनेंगे। तो कोशिश करिए जाकर मारिए, मेरा coupon code, referral code use करिए मुकेश फिफ्टी को पचास परसेंट डिस्काउंट होगा। जल्दी जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में। चलिए अगला क्वेश्चन चलेंगे बच्चा। अगला क्वेश्चन क्या है कि, ठीक है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि सैम ने 480 प्रति दर्जन की दर से 20 दर्जन खरीद खिलौने खरीदा, 20 दर्जन खिलौने खरीदा। बोल रहा है कि उसने उतने में प्रत्येक को बयालीस रुपए के दर से बेच दिया, तो बोल रहा है इसके लाभ प्रतिशत कितना होगा। देखिए बोल रहा है 480 रुपया में 20 दर्जन खरीदा, ठीक है, 20 प्रति दर्जन, प्रति दर्जन मतलब एक दर्जन में कितना होता है, एक दर्जन में कितना होता है बच्चा, 12 होता है। अब अगर 12 को 20, पहले क्या करेंगे, 480 को 20 दर्जन का रेट निकाल देंगे पहले, तो जीरो जीरो बारह छियानवे छियानवे सौ रुपया हो गया, है ना बच्चा। मतलब छियानवे सौ रुपया में इसमें इन्वेस्ट किया तो कितना पीस खरीद लिया, तो 20 मतलब 20 दर्जन निकला, मतलब 240 पीस खरीद लिया, है ना। क्योंकि 20 दर्जन है तो एक दर्जन 12, तो 12 को 20 से गुना करेंगे कितना आएगा, 240 केला को इतना में खरीदा। अब बोल रहा है कि प्रत्येक केले को, मतलब उसने प्रत्येक को बयालीस रुपए की दर से खरीद बेचा है, तो लाभ प्रतिशत क्या होगा देखेंगे। यदि एक केला का बयालीस रुपया में खरीदा है, बेचा है, तो बीस को कितना में बेचेगा बच्चा, बीस दर्जन को कितना में बेचेगा, तो बीस दूना चौवालीस है ना, यही ना होगा। बयालीस बोल रहा है कि एक जो उसने प्रत्येक को बयालीस रुपये की दर से बेचा है तो उसका प्रतिशत लाभ क्या होगा। तो हम लोग जानेंगे कि छियानवे सौ रुपया, छियानवे सौ रुपया इसने टोटल इन्वेस्ट किया था टोटल केले में। अब छियानवे सौ में क्या करेंगे, इसको डिवाइड कर देंगे बच्चा, एक चीज ध्यान रखेंगे, क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे कितना से, तो डिवाइड करेंगे प्रति केला में ना, तो एक केला 220 दर्जन है तो 240 से डिवाइड कर देंगे तो एक से कट जाएगा, इसको कटेगा तो कितना बार में कट जाएगा, चौबीस अड़तालीस, चार बार में कट जाएगा ना, चार बार में कट जाएगा, मतलब चालीस रुपया। एक चीज ध्यान रख लेंगे है ना, चालीस रुपया इसने एक केला का दाम रखा, चालीस रुपया जो है वो एक केला में इसको खरीदा था, लेकिन बोल रहा है कि बयालीस रुपये में बेच रहा है, मतलब कितना है, चालीस रुपया में खरीदा है और कितना प्रॉफिट ले रहा है, दो रुपया। तो इसका हंड्रेड प्रतिशत निकालेंगे तो एक शून्य से एक दूना कटेगा और ये कट देंगे दो बार में, ये कटेगा पांच बार में, मतलब कितना परसेंट का फायदा हुआ, तो पांच प्रतिशत कैसे प्रॉफिट हो गया। क्लियर है, समझ में आ गया होगा। अगर समझ में आएगा तो वीडियोस को लाइक करते रहिए। हमने क्या बोला कि छियानवे सौ रुपया में टोटल खर्चा किया टोटल केले खरीदने में। अब छियानवे सौ रुपया केला खरीदा, कितना खरीदा केला खरीदा है, 240 केला खरीदा है, तो एक केला का रेट हमने क्या निकाल दिया, चालीस रुपया, क्योंकि छियानवे सौ से अगर 240 में डिवाइड कर देंगे तो एक केला का दाम निकल जाएगा। अब एक केला चालीस रुपये में खरीदा है और वही केला, मतलब ये पेन को मैंने चालीस रुपये में खरीदा, दूसरा ये पेन को ही फिर हम बयालीस रुपये में बेच दिए, तो ये प्रॉफिट कितना हुआ, दो रुपये का प्रॉफिट हुआ। तो दो रुपये कितना प्रॉफिट होगा, तो पांच परसेंट का प्रॉफिट कहलाएगा। क्यों, क्योंकि आप गुना करके देख लीजिएगा, अगर अगर चालीस रुपए में खरीदा, बयालीस रुपए में बेचा है, अगर डबल दो रुपये, अगर दो रुपये का प्रॉफिट ले रहा है तो पांच परसेंट का वो प्रॉफिट कमाएगा, ठीक है, दो रुपये का पैसा लिया तो पांच परसेंट का। अगला क्वेश्चन चलेंगे बच्चा, वीडियोस को लाइक करते रहिए, ठीक है, वीडियोस को लाइक करिए। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि तीन संख्या संख्याएं दिया हुआ है, तीन संख्या क्या क्या दिया है, वन इज टू थ्री, फिर बोल रहा है two is to five, one is to four के अनुपात में है। सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का बीच का अंतर नाइन है, तो संख्याएं ज्ञात करें, ठीक है। बोल रहा है कि एक रेशियो दे दिया है, इस रेशियो का जो बड़ी संख्या होगा और जो सबसे छोटी संख्या का अगर दोनों बीच का जो डिफरेंस है वो नाइन है, तो बोल रहा है कि संख्याएं फाइंड करिए। हम क्या करेंगे, एक चीज कोशिश करेंगे कि सभी वैल्यू को लेकर चलेंगे, ठीक है। तो पहले सिलेक्ट कर लेते हैं कि एक संख्या क्या होगा, तो मान लेते हैं संख्या x होगा, ठीक है। अब क्या करेंगे, x बटा थ्री होगा, ठीक है, इधर टू एक्स बटा फाइव होगा और x बटा फोर होगा। देखेंगे सबसे बड़ी संख्या कौन होगा, तो अगर हम दो रखेंगे, अगर x का वैल्यू दो अपने आप से पुट करके देखेंगे बड़ी संख्या इसमें कौन होगा, तो हम लोग पुट करते हैं, तो दो रखेंगे तो x का जगह दो बटा तीन, इधर आएगा दो दूना चार बटा पाँच, इधर रखेंगे दो बटा चार। देखेंगे बच्चा टू बटा थ्री, चार बटा फाइव, सबसे छोटी संख्या क्या होगा, ये होगा, क्योंकि जीरो पॉइंट फाइव आ रहा है। ये, ये क्या होगा, तो थोड़ा सा इससे बड़ा होगा और इससे बड़ा ये होगा, मतलब सबसे बड़ी कौन संख्या होगी, चार बटा पाँच। क्या होगी, चार बटा पाँच, मतलब टू एक्स बटा फाइव माइनस सबसे छोटी संख्या क्या होगा, एक्स बटा फोर इक्वल टू क्या आएगा, नाइन। मतलब बोल रहा है कि दोनों का जो रेशियो है, डिफरेंस जो है दोनों संख्या का, बड़ी संख्या सब छोटी संख्या का, वो नाइन दिया हुआ है। एलसीएम लेंगे तो पाँच और लेंगे पाँच और चार का तो बीस आएगा, टू एक्स इंटू पाँच को बीस से डिवाइड करेंगे तो चार आएगा, माइनस एक्स इंटू चार को बीस से डिवाइड करेंगे पाँच आएगा, इक्वल टू नाइन। अब वहाँ पे आएगा दो एक्स मतलब चार दूना आठ एक्स माइनस पाँच एक्स, मल्टीपल करेंगे, क्रॉस मल्टीपल्स करेंगे तो नौ को बीस से करेंगे तो एक सौ अस्सी आएगा बच्चा, है ना। अब यहाँ पे कितना आएगा तो थ्री एक्स आएगा, तो यहाँ पे एक सौ अस्सी, तीन से काटेंगे साठ बार, मतलब एक्स का वैल्यू कितना आ गया, साठ आ गया बच्चा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बोल रहा है, अब यहाँ पे पुट करेंगे, इस जगह पे पुट करेंगे ना तो साठ बटा तीन, फिर रेशियो दो को साठ से गुना करेंगे तो एक सौ बीस बटा पाँच, फिर यहाँ पे साठ बटा चार, है ना बच्चा। अब देखेंगे यहाँ पे काटेंगे, बीस बार में कटेगा, ये चौबीस बार में कटेगा, ये दो बार में, तीस बार में, ये पाँच पंद्रह बार में, मतलब कितना आ गया बीस इस टू चौबीस इस टू पंद्रह ऑप्शन आएगा, जो ऑप्शन होगा ये आंसर मार लीजिएगा, ठीक है। लग रहा है मेरे ख्याल से ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, देख लेना, ठीक है। चलिए चलिए टाइम बर्बाद नहीं करना है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बता रहे हैं। देखिए क्वेश्चंस को सॉल्यूशंस करने की कोशिश करिए और पेन पेपर लेके बैठिए, कॉपी पेन पेपर लेके बैठिए, ठीक है बच्चा। चलिए अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि ए एक कार्य को अकेले बारह दिन में करता है। मैं आपको बताया था कि टाइम एंड वर्क में कैसे सॉल्व करना है, और बोल रहा है बी उसको काम को दस दिन में करता है। बोल रहा है कि ए एक अगर काम करता है बारह दिन में और बी अगर इस काम को करता है दस दिन में, तो दोनों का रेशियो आपने बताया था कि कैसे टाइम एंड वर्क में करता है, रेशियो दोनों का अगर हम लोग लेंगे एलसीएम तो साठ आएगा। अब यहाँ पे आ रहा है तो बारह पच्चीस साठ और छः बार में कटेगा, छः बार में तो टोटल कितना आ रहा है, ग्यारह आ रहा है। मतलब ग्यारह काम को करने में चार सौ चालीस रुपया ले रहा है, तो एक काम इक्वल टू कितना आएगा, चालीस रुपया आएगा। अब ए का पूछ रहा है, एक कितना पावर है इसका, दो पांच काम करने का तो चालीस गुने पाँच, इसका रेशियो कितना आएगा दो सौ, इसका पावर एक का कितना हिस्सा होगा दो सौ रुपया होगा, ठीक है बच्चा। ऐसे क्वेश्चन को ऐसे ही सॉल्व करेंगे। चलिए चलिए अगला क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि एक सर्क एक सर्कल है जिसका रेडियस में फाइव सेंटीमीटर को इंक्रीज करता है, मतलब एक रेडियस है। अब ये रेडियस अगर कुछ भी सपोज करिए, इसमें बोल रहा है पाँच पर पाँच और मतलब पाँच को जोड़ने पर इसका परिधि क्या होगा, तो ध्यान देंगे टू पाई आर इसका परिधि होता है, दो गुने पाई इंटू are बोल रहा है पाँच बढ़ाएंगे तो इसको गुना कर देंगे तो पाँच दूना दस ही होगा, मल्टीपल होता है ना, तो पाँच दूना दस पाँच गुना हो जाएगा तो दस पाई हो जाएगा इसका राइट आंसर, ठीक है बच्चा। सपोज करिए पाँच बढ़ा रहा है, पाँच हम लोग समझेंगे आर कुछ भी है तो टू टेन पाई इसके वैल्यू की परिधि के, ठीक है, इसका परिधि कितना आएगा तो टेन पाई बढ़ जाएगा, इसकी परिधि कब कितनी बढ़ेगी, टेन पाई और बढ़ जाएगी, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन, एक निवेश राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज तीन वर्ष में पचासी सौ रुपये हो जाता है और चार वर्ष में पंचानवे सौ बीस रुपये होगी, तो प्रति वर्ष ब्याज दर कितना होगा? प्रति वर्ष ब्याज दर कितना होगा? ब्याज दर मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट पूछ रहा है, रेट कितना होगा इसका, राइट, प्रति वर्ष। तो देखिए एक क्वेश्चन से अगर इस तरीके से पूछता है तो क्या करेंगे, अब बोल रहा है तीन वर्ष में पचासी सौ रुपये हो जा रहा है और चौथा वर्ष में पंचानवे सौ बीस रुपये हो जा रहा है, तो डिफरेंस कितना का आ रहा है बच्चा, तो दस सौ बीस रुपये का आ रहा है एक साल का। एक साल का रेट, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो मतलब एक साल का जो डिफरेंस बन रहा है वो दस सौ बीस रुपया बन रहा है चक्रवृद्धि ब्याज में, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे, ऐसे सॉल्व करेंगे, रेट ऑफ इंटरेस्ट मतलब आर परसेंटेज इक्वल टू निकालना होता है तो, तो क्या करेंगे, ध्यान रख लेना एक भी एक चीज कि हमेशा एक चीज कर करना, हंड्रेड इंटू जो मूल निवास मूल राशि होगा सो, तो क्या होगा वैल्यू यहाँ पे दस सौ बीस रुपया हो रहा है और नीचे क्या हो रहा है, तो टोटल जो स्टार्टिंग का जो फर्स्ट पीपल्स में था तो पचासी सौ रुपया इंटू कितना साल के लिए था, एक साल के, दो जीरो से दो जीरो कट गया, इसको काटेंगे तो कितना बार में कटेगा, पांच बार में कटेंगे, इसको सत्रह बार में कटेगा और ये दो जीरो चार, इसको बार में सत्रह एकम सत्रह और इधर बच गया दो, मतलब कितना आ गया बारह प्रतिशत प्रति वर्ष के ब्याज दर से इसका रेट ऑफ इंटरेस्ट इतना होगा, ठीक है। चलिए ये सारी डिटेल्स था जिसमें क्वेश्चन में करवा दिया हूँ। डेली आपको इसी तरीके से मिलता रहेगा, आपको नेक्स्ट वीडियो का इंतजार करिए, नेक्स्ट वीडियो आपको रीजनिंग का देखने को मिलेगा। तो I hope video अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर करें और वीडियो सब्सक्राइब नहीं किए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करिए यार, क्यों? क्योंकि इसमें फिफ्टी परसेंट लोग अनसब्सक्राइबर हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए।